हेई लव्स वेलकम टू माय चैनल मिस्टिसीजम बाइपूरबा कैसे हैं आप लोग आई हो कि आप सब बहुत अच्छे हो गाईज करेंगे हम देखेंगे अगले 24 गंटे में आप और आपके परसं की करेंट फीलिंग और नेक्स्ट मूव एक दूसरे के प्रतीक क्या होगा आप सब के लिए आप सब देख सकते हो अगर आप इंस्टा यूजर हो तो इंस्टाग्राम में भी जरूर चुड़िए इंस्टा इडी है मिस्टर सीजम बाइपूर्ब ऑफिशिल जहां पे मैं डेली रीडिंग्स, गाइडेंस, वीडियोस लाती हूँ साथ में मैं बहुत बार फ्री रीडिंग्स भी करती हूँ लाइव आकर आप सब के लिए तो जरूर आप इंस्टाग्राम फैमिली में भी जॉइन कर लीजएगा और इस चैनल पे मैं बहुत सारी और ज़िडियो डाले हैं तो जरूर आपको अगर अभी तक मिला नहीं है आप सर्च कीजे मेरे चैनल पे जाके वीडियो स्क्रोल कीजे आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे तो चलिए देख लेते हैं हम दो कार्ट्स निकालेंगे एक कार्ड आपके परसन के लिए और एक कार्ड आपके लिए यह आप दुनों के नेक्स 24 आवर के एनर्जी एक दूसरे के प्रती होने वाली है We have hostilities number 26 यह आपके एनर्जी है आपके परसन के एनर्जी देख लेते हैं We have six chakra archangel metatron number 40 All right Next 24 hour में आपके एनर्जी मुझे दिख रही इस relationship से related कि आप कुछ decide करेंगे ठीक है अब यह decision किसी भी तरीके का हो सकता है पर मुझे आपके दिख रहा है कि Finally you will decide something really permanent and important तो हो सकता है कि आप decide करोगे कि आपको यह इनसान के साथ तरा लाइफ टाइम रहना है या नहीं ठीक है इनको लेकर serious रहना है या नहीं ठीक है या क्या करना है तो कुछ important decision making energy में आप रहोगे कि इस रिष्टे से जुड़ा हुआ इस bond से जुड़ा और इस इनसान से जुड़ावा मुझे कोई decision एक लेनी होगी चाहिए वो अच्छी हो या बुरी हो बट मेरे खुद के अच्छाई के लिए यह चीज़ लेनी होगी ठीक है तो यह चीज़ यहाँ पर सबसे पहले दिख रहे है कि आप एक ऐसे deficient making energy में रहोगे आपको से लएगा कि you cannot wait or you cannot have patience ठीक है आपको से लएगा कि अब या तो रिष्टा चलेगा या तो नहीं चलेगा या फिर कुछ मुझे करना हुँ होगा ऐसे आपकी energy रहेगी वैसे आपके person के next 24 hour के energy मुझे दिख रही है कि यह इंसान अपने intuition को अपने दिल को सुनेंगे इस रिष्टे से जुड़ा हुआ तो इनका दिल अब तक जो कहता हुआ आया है या जो इनको guide करता हुआ है कि तुम इस रिष्टे में ऐसे करो या इस इंसान के लिए ऐसे करो और उन्होंने सुना नहीं तब मुझे या पर दिख रहा है कि यह इंसान इस connection के essence को feel करते हुए अपने intuition को कहीना कहीं सुनेंगे, feel करेंगे, महसूस करेंगे और कुछ ऐसी चीज़े, कुछ ऐसी realization इनको इस रिष्टे से जुड़ी हुई होगी जो अब तक इनको हुई नहीं थी because of their practicality and ego तो उनके arrogance and ego के वज़े से कहीना कि उनको इस रिष्टे की बहुत सारी अच्छी सच्चाई या आपका प्यार हो सकता है इनने ना दिखा हो जो कि next 24 hour में दिखेगा and अपने intuition को सुनकर, अपने दिल के सुनकर आपके two words, इस रिष्टे की अच्छाई के two words कुछ करना चाहेंगे यह चीज़ यहाँ पर दिख रही है चलिए देख लेते हैं और the cards we have two of cups we have queen of cups we have page of pentacles we have three of wands, okay next 24 hour में आपके person के energy बहुत अच्छी रहीगी क्योंकि अब तक कही न कही उन्हें ऐसा लग रहा था कि वो अपने गल्तियों को नहीं सुधा और पाएंगे चीज़ें चेंज हो चुकी है, बहुत हत्तक आगे बढ़ चुकी है यह नो complicated हो चुकी है, ऐसी उनकी mindset थी लेकिन next 24 hour में जैसे मैंने बताया कि उनकी आखे खुलेंगी दिव्वे आखे खुलेंगी तो उनको इस relationship, इस bond से related सच्चाई दिखेगी और सच्चाई दिखने के वज़े से उनके मन में और ज़्यादा प्यार उमड़ेगा आपके टुवर्ट्स, next 24 घंटे में आपके प्रती प्यार आएगा और इसी प्यार के चलते उन्हें ऐसा feel होगा कि नहीं, अभी भी हम effort डाल सकते हैं अभी भी हम situation को change कर सकते हैं, अभी भी हम complications को हटा कर इस connection में smoothness, clarity ला सकते हैं, ठीक है तो ये इनसान कई न कई पूरी planning करेंगे कि अब उनको आपके साथ कैसे deal करना है किस तरीके से deal करना है, आपके लिए क्या-क्या करना है उन्हें अब ताकि आप दोनों के बीच में पहले की जैसे खुशियां आजाएं, प्यार आजाएं, closeness आजाएं ठीक है, और ये planning को सिर्फ करेंगे ही नहीं, बलकि कुछ execution भी ये next 24 hour में ही कर देंगे तो मुझे यहां दिख रहा है कि बहुत सारे planning करेंगे, लेकिन उसमें से एक या दो चीजें वो next 24 गंटे के अंदर आपके लिए जरूर से जरूर करेंगे जहां पर मुझे एक energy दिख रही है, surprise देने वाले, surprise जैसे कि कोई flower bouquet आपको भेज दिया, आपके लिए flower लेके आए या फिर आपके लिए कोई colorful thing या nature से जुड़ी होई चीज हो आपको gift कर सकते है next 24 hour में, कोई glass, कोई mug, जिसमें प्यार का symbol बना हो, कोई soft toy, flowers, ठीक है, या किसी भी तरीके का कोई statue जो की nature को represent कर रहा है, nature को, love को, ठीक है, आपको riverside date पे लेके जा सकते हैं, beach पे लेके जा सक 24 hour में, जाए situation आपका कैसा हो, तो मुझे या पर दिख रहा है, basically, आपके person को बहुत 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 जादा प्यार आने वाला है, आपके उपर next 24 hour में, उसी के चलते, कहीं न कहीं, वो आप समझ पाएंगे धंग से, कि उन्हें क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना ठीक है, और आपके energy मुझे थोड़ी सी impulsive, aggressive दिख रही है, कि या तो करो या छोड़ो, ऐसी वाली energy है, ठीक है, लेकिन मुझे या दिख रहा है, कि ये जो एक्दम angry वाला energy आपका होगा, next 24 hour में, वो शान्त हो जाएगा, क्योंकि आपके person आपको बहुत प्यार करना चाहे और उनके कुछ बातों से, gestures से, definitely you will feel relaxed, आपको सब फील होगा कि ठीक है, हमें इतना जादा भी, you know, अपने energy को भटकाना नहीं है, या जादा घुसा नहीं करना है, या impulsively कोई भी conclusion तक नहीं जाना है, ठीक है, तो ऐसी energy मुझे या पर दिख रही है, कि initially आपका जो दिन सकता है, आप देख रहे हो, तो अभी हो सकता है, कि आपको लगे कि it's impossible, या ऐसा कुछ नहीं होगा, ऐसा आपको लगेगा, घुसा आएगा, थोड़ा, चिर चिराहट होगी, and, but, जैसे next 24 hour खतम होने वाला होगा, उसके पहले ही आपको परसन के तरफ से, ग्यारंटेट कु जैसे next 24 hours में, जिसके चलते ही, वो next 24 hour में पुरा planning plotting कर लेंगे, कि उन्हें आपके साथ कैसे रहना है, क्या करना है, क्या special करना है आपके लिए, और execute करना भी शूरू कर देंगे, ठीक है, तो ये उनके तरफ से जो efforts होगा, आप पर्मरेंट ली आप expect कर सकते है, फ्रम टॉ टाइम, क्योंकि वो आप दोनों के बीच में एक soulmate वाली energy को recreate करना चाहेंगे, कि आप भी उन्हें बहुत प्यार दो, और वो भी आपको बहुत प्यार करें, ठीक है, तो ये energy कहीं ना कहीं बहुत ही बहुत ही अच्छी मुझे या पर दिख रही है, तो आपके person बहुत ही एक divine वाली aura में रहेंगे, next 24 hour में, ठीक है, and definitely जो sparkle miss हो चुका है, या vanish हो चुका है, वो recreate होगा आप दोनों के connection में, आपको थोड़ा सा अपने घुसे को, या फिर decision making energy को, थोड़ा सा slow down कर लेना चाहिए, ठीक है, because बहुत बहुत बार impulsively decisions लेना सहीं नहीं होता, so ये थी आप लोगे reading, I hope आपको पसंदा, अगा पसंदा तो प्लीस तो like, comment, share and subscribe, मैं मुलती हूँ आप लोगो नेक्स वीडियो में, आपने के लिए, बाबाई